नाजिन आदाब मैं हूँ युसरा और आप देख रहे हैं MMC News इंडिया नाजिन अगर आपने अभी तर्थ हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अच्छी और सची खबरें आप सबसे पहले देख सकें नाजिन आज हमारे साथ बात करने के लिए मौदूद है डॉक्टर मुम्ताज आलम रिद्वी साब नाजिन आज हम उनसे महाराश्टी की बारे में कुछ खास बातचीत करें है मुम्ताज साब माइनोरिटी मीडिया सेंटर में आपका बहुत-बहुत खेर मगदम है मुम्ताज साब महाराश्ट में क्या कॉंग्रेस की मेकर हो रही है या सद्रूल नाफिज होगा देखें मैं समझता हूँ कि इस वर्ट की जो सुरतहाल है उसमें कॉंग्रेस और न्सेपी का बहुत इंपॉर्टन ट्रोल हो गया है कॉंग्रेस का इसलिए नाम आ रहा है बार बार क्योंकि अगर न्सेपी चाहे कि शुसेना को हमायत दे दे तब भी हुकूमत नहीं बन रही है और न्सेपी बीजेपी को हमायत नहीं देगी तो कॉंग्रेस तकरीबन तयार है तो कॉंग्रेस और NCP मिल जाएंगे तो मैं समाचता हूँ कि हुकूमत बन जाएगी और 145 से ज्यादा जो है वो एक इत्यात कायन हो जाएगा तो इसलिए कॉंग्रेस जो है वो किंग मेकर साबित हो रही है ऐसा वहाँ पर पूरा दिखाई दे रहा है क्योंकि इस शेना अड़ी हुई है कि हम अपने N5050 का फार्मूला जब तक BJP नहीं अख्तियार करेगी तब तक हम हुकूमत नहीं बनाएंगे और BJP इसके लिए तैयार नहीं है क्योंकि वजीर आदम पहले ही ऐलान कर चुके हैं दिल्ली के जो सब्ड़ दफ्तर है BJP का वहां थे कि हम फिर फर्लवी इसको पांच साल के लिए बनाएंगे बड़ा अच्छा काम किया ये वो तो अब जाहिर से बात है कि अगर ये बैक होते हैं क्योंकि कुई पोजी के नहीं है जो हकूमत बनाएं तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये अपने आप में एक बड़ा पॉलिटिकल सिनेरियो डेलप हुआ है महरास में और इसमें जाहित बात है कि शियु सेना को पूरा फ्रंट फूट खेलने का मौका मिल ला है और वो इस वक ना सिर्फ अपनी हुकूमत बनाने के लिए बलकि अपने विकार को अपने वजूद को सियसी वजूद को मनवाने के लिए अपने लोहा मनवाने के लिए भी जो है शियु सेना ये सारा काम कर रही है क्योंकि बीजेपी बार बार ये कहीं न कहीं कह रहे थी छोटा भाई और जूनियार पार्टी और बक्चा पार्टी और ये सब उसको डिग्रेट करने के जो कोशिश हो वई थी तो शीछ सेना इसलिए अब अपने आपको थाबित कर रही है और उससे ने कहां भी शीछ सेना ने तो इस पोजिशन में शीह सेना है क्योंकि बीजेपी के पास 105 सीटे हैं, 40 सीटे और चाहिए हैं, अगर वो आजाद अराकीन असंबिली को लें, तब भी नहीं पूरे हैं, छोटी-छोटी पार्टी हैं, उनके साथ बहुत सारी जाएंगे नहीं, बसमें लेते हैं, मागीम कभ हमायत करने जा रही ने, NCP हमायत करने जा रहेगी, शीह सेना को कर देगी ताकि बीजेपी को रोका जा सके, तो यह वहां का पूरा प्लिटिकल सेनेरियो है, तो ऐसे बीजेपी जो है, उसके पास राइक्स बात मरकज में हुकूमत है, तो बहुत आसानी से सदरूल देंगे, ऐसे कैसे करेंगे, तो अभी बहुत ज्यादा मुश्किल में महारास जो है, महारास में प्रॉबलम्स ही बहुत है, बहुत सारे मसाइल है, उन मसाइल पर बात नहीं हो रही है, चोविस तारीक को रिजल पाया है, आज दो तारीक हो गई है, तकरीबन नौ दिन हो हैं, वहां हुकूमत नहीं बन पा रही है, हुकूमत बन जानी चाहिए थी, तो अब देखते हैं कि ये श्री हुसेना और बीजेपी का जगड़ा कैसे खत्म होता है, क्या कोई रास्ता निकाल पाती है, हलागि बीजेपी बड़ी माहिर है, बड़ी ताका थे उसके पास, उ पता नहीं क्या क्या है, जैसा कि लोग कहते हैं, और इसके जरीव अपना काम चलाती है, यहां को काम नहीं चल पा रहा है, क्या है यह देखने वाली बात होगी या फ्युचर में क्या होता है। रिजएपि इंदाफ शाब क्या यह बिजएपी नाकामी नहीं है कि एक हफद़ गुदर जाने के बाद भी हुकोमत नहीं वना पाई है मैं समझता हूं कि यह बिजएपी की बहुत बड़ी नाकामी है और बहुत मैंडेट लोगों ने दिया है और वापसी हुई है और बड़ी बड़ी बातें जो कही जा रही थी मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा जटका है खास तोर से जब ये नारा दिया जा रहा था हरियाना में 75 के पार यानि वहां पे 90 सीटे हैं और महरास में ये कहा जा रहा था 200 से पार कि वहां 288 सीटे हैं कामडेशन सीटी को सिर्फ 25 से 30 सीटे जो एक्जिट पोल आया था उसमें दिया जा रहा था तो ऐसी सूरत हाल में जाहिर से बात है ये ये शिकस्ती है जिसको अमहार मानेंगे यानि जो लड़ू मैं बार-बार कह रहा हूं जो लड़ू आप बांटने के लिए खरीदा था आपने बनवाए के लड़ू वह लड़ू ढरे के बरे रहे गए लड़ू जो है वह बत नहीं पा रहे हैं मिठाई जो है वह खटाई में बदल गई जो मिठाई बीजेटी की थी वह खटाई बन गई तो ऐसे सूरत में हम इसको क्या कहेंगे ये कोई कामियाबी तो है नहीं कल मैं नीज 18 उर्दू में बैठा था दिबेट में तो मैंने कहा कि असल में बीजेटी जो है और कान्फिडेंट बहुत होती है तो उसनी नीचे कुरसी सजा ली नीचे कुरसी उससी सजा ली लेकिन यह नहीं देखा कि वह खजूर में ओदा कर गया है वह नीचे आया ही नह क्यों कि उनको कूर्थी मिलते मिलते वह रह गई यह पहल कि ऑनोंने हो सकता है बायट करें कुछ मामलात हलो जाते है लेकिन इधर П.N. मेले रहें कहिंडिया तो इस पर भी पर गई शुझे न कि अच्छा बनाओ पर जाके बना के दिखाओ ए चीज़ कही है जाके बना के दिखाओ तो बीजेपी कैसे बना अच्छा पर यह कहा कि हम गवर्नर पाद जाएंगे हम मुकाल लेंगे बाद मनवान तो अगर मान लीजिए हलफ ले ले बड़ यह रूल है बड़ी पार्थी होती है उसको गवंदर दावत देता है कि आप खुमत बनाएं और फिर आप फ्लोर के इसको टेस्ट होता है साबित करें अपनी अक्सरियत साबित करें लेकिन अगर अक्सरियत नहीं साबित होई और हुकुमत गिर गई तो यह और बुरी बात होती है तो इसलिए बीजेपी डर रही है यह पूरा सेनेवियो है और इसको हम क्या सभी जो भी थोड़ा कभी सियासी शाओर रखता है यह बता देगा कि यह बीजेपी की बहुत बड़ी नाकामी इसके साथ टालमेल नहीं हो पाराई उसरा साहिबा जिसके साथ मेलकर एलेक अगर अवाग की बात करें तो इसमें तो मैंडेट दे दिया दोनों को मिल करके चूंकि दोनों एलेक्शन मिल करके लड़े थे एक सो पैतालिस चाहिए इनको एक सो चपन सीटेंप दे दी गए बलकि एक सो एकसर गालेबन मुझे एक जाएक फिगर नहीं आद लेकि एक सो दिन्यधारी किसी को नहीं अदा करनी है, जाही बड़ा भाई बन जाए, लेकिन बड़ा भाई बनने को साफने में अदा की जाती तो बड़ा भाई बनने कंशो लेकिन चुकी लूटना गसोटना है इसलिए हर कोई बड़ा भाई सोच्णा बन करके सारा माल जो है हर अपने पर शीर भी अभी करे कि हमें बड़ा भाई ने बनाएं लेकिन हमें बराबर के जुणवा भाई बनाओं लेकिन बड़ा भाई मत बनाएं लेकिन जुवा भाई बनाएं हम छोटा में बनेगे तो यह सारा जागड़ा कुरसी बड़ा भाई चौदरी राजा बार्चा की जो भी आप पहली यह उसका सारे ब्रामा चलना है अलाम की वहां पर फिक्र नहीं है कि किसान मर रहे हैं महिगा पर है अध्मास्फेर मैंने थोड़ी दिन पहले बात कहिए ती कि महालियात में बड़ी तेजी स्थी तब दिली आ रही है बड़ी बड़ी रिसार्च हैं कि मुंबई खत्रे में हैं समंदर के लहरें जो हैं उट सकती हैं 30 साल मुंबई ख़त्म हो सकती है हर साल आप देखि इस सा इस सीचुएशन है लेकिन उस पर कोई बात नहीं कर रहा है क्योंकि वहां बड़ी नहीं करता है रहा है कि मुंबई भाइगी बाउद कर चलती है आप यह सब जो है किसे बहाई वाला सब खेल चलना तो अगर गोंगर्स शिवसेना की खुमत बनती है तो यह तजूर् देखे, हुकूमत चल पाएगी, नहीं चल पाएगी, क्या होगा, हमने दो मकामात पर देखा है, एक करनाटक, अभी हाली ने, कि वहां मिल करके हुकूमत बनी, लेकिन बीजेपी ने उसने रोड़ा डाला और हुकूमत नहीं चल पाई, इससे पहले अगर आप जाएं तो बिह तो यह प्लिटिकल सेनेरियो रहा है, और भी मिसाले मिल जाएंगे, मैं नहीं कहता कि यह चीज जो है वीजेपी के गवर्णमें में हुई है, कॉंग्रेस के गवर्णमें में भी भी हुई होगी, यह प्लिटिकल हुआ है, मैं इस पर नहीं जा रहा हूँ, लेकिन यह जीह साथ हुकूमत बनाने का और शियुसेना के लिए भी बिल्कुल नया तजर्बा होगा लेकिन देखे क्या है असल में जो नजरियाती लड़ाई है और वो तकरीबन अब नापायच सी हो रही है मतलब शियुसेना के साथ कांग्रेस को जाने में कोई तकल्फ नहीं होगा ये हैरत की बात है ये हैरत की बात है एन्सीपी को शियुसेना के साथ जाने में तकल्फ नहीं होगा ये हैरत की बात है उसकी बज़े यह है कि दोनों के बिलकुल अलग छोर हैं एक राइट विंग है और एक हम लेफ विंग कहले हैं यहीं एक का नदरिया जो है वो सेकुलरिजम है और दूसरे का नदरिया कमुलिजम है बिलकुल मुक्तलिफ है बाल ठाके पूरी जिंदगी यह कहते हुए मरे कि दावरी मस्जीर हमने गिराई है यही जिंदगी यह कहते रहे चैलेंज करते रहे और बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हुए उनके बैयाना बिलकुल आयोद्या के मामले में और दूसरे मामलात में और कॉंवरेस का जो जो इनकी पार्ती है वो बिलकुल सेकुलर लेक है कि वहाँ बीजेपी को पैसे शिकर्ष दी जाए बीजेपी की चौद्राहत कैसे खत्म की जाए इसके लिए यह हमायद दी जा रही है वहाँ पलिटिकल सेनेरियो चेंज करने की बात है और तीसरी बात यह है जो मैं समझ पा रहा हूं कि कॉंग्रेट और एलेक्शन नहों क्राना बहुत मुश्किल काम होता है सरकार के लिए और जो पापिये उनके लिए भी पूरी तैयारी को होती है आवां भी इंगारी प्रमोनी यह मां जाजा पर लेकिन यह की यह टजर्बा काम्याब होगा नाकाम होगा इस पर अभी कुछ नहीं का जाकता लेकिन यह है कि यह एक तजर्बा हो सकता है महारास में कि NCP को हमायद दे दी जाए और NCP का चीपनिस्टर बना दिया जाए चीपनिस्टर पर मोहर लग जाए बाद में क्या होता है यह अलग चीज है एक चीज और जो कल सोनिय जी ने कहा कि हम इमायत नहीं देंगे उसकी एक बड़ी वज़े यह है कि दिखे पेशर पॉलिटिक्स कर रही है शुसेना पेशर पॉलिटिक्स करते हैं कि जैसे वो यह कर रही है शुसेना कि अगर आप हमें नहीं बनाते हो तो हम NCP और Congress से मिल करके बना लेंगे भागी शुसेना कोई option नहीं है अगर 56 सीटे है किसी के पास और 145 सीटे चाहिए तो कोई कैसे दावा कर सकता है नहीं कर सकता है कि जब तक कोई back में नहोगा अगर शुसेना बोल गई है तो इसका मतलब यह है कि back में कोई है और back में कौन हो सकता है back में कौन हो सकता है सवाई एक NCP of Congress तो वहराल यह है नया तजर्बा है और politics में इस तरीके के तजर्बे होते रहते हैं हमने इससे पहले भी देखा है 78 में 79 की मेरी पैदाइश है मैंने देखा इसलिए कहा कि गोया कि मैंने हिस्ट्री पढ़िए मैं उस वक्ता नहीं तो लेकिन 78 में भी इस तरीके तजर्बे हुए थे और तमाम पार्टी जिसमें संग के दो दो मिंबर पार्लिमेंट ते जनता पार्टी के बार में भारती जनता पार्टी बनी तो दो पार्टी मिल करके और तमाम पार्टीयां मिल करके समय प्लेट्वाम पे आये थे ताकि कांग्रेस को सबक सिखाए सके जा सके तो इस तरीक एक तजब्बे ऐसा नहीं कि माजी में नहीं हुए है माजी में भी इस किस्म के तजब्बे हुए है तो कहने के मकसद यह है कि पॉलिटिक्स में कोई नहीं चीज नहीं होती है और नहीं चीज होती भी है तो वो दाहरती बात है कि जैसा सेनेरियो होता है, जैसा माह Compl выше होती है वैसे पॉलिटिक्स में क्योंकि हम पॉलिटिक्स का जो समझ पाया हूँ यह धरम है पॉलिटिक्स का सियासत का इक ही मजभ है और वो मजभ एक्तिदार कि हमें हुकूमत ऐसे मिले, आप कोई कुछ कुछ नहीं कुछ नहीं अच्छा उसका जवाद यह है कि जब हुकूमत बनेगी तभी तुम कुछ काम करेंगे हुकूमत बनके ही तो अपने मेरे फिस्ट जारी करेंगे इसलिए भी यह चीजें कही जाती है लेकिन पहली बात जो है वही है कि स्यासत का जो मजहब है वह एक्तदार है और सारी लडाई इस वक्ति महारास प्तदार के है है मुमताँस वह स्थ बहुत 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 शुक्रिया भूल नाजरीन आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूर थे डॉक्टर मुमताँस आलम रिजवे सहाब तो नाजरीन हम पर राजी र झाल झाल